हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी को rajestudy में। आज हम लोग देखने वाले हैं इतिहास का नेक्स्ट अध्याय, अध्याय नंबर फाइव देखने वाले हैं, जिस, जिसका नाम है अर्थव्यवस्था एवं आजीविका। मतलब अर्थव्यवस्था के बारे में हम लोग इसमें जानने वाले हैं और आजीविका हम अपने जीवन यापन में उसको कैसे उपयोग करते हैं, अर्थव्यवस्था मतलब रुपया पैसा वो सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो बहुत ही अच्छा मतलब टॉपिक है, इससे बहुत ही अच्छे क्वेश्चन भी फ्रेम किए जाते हैं। तो इसमें हम लोग ये देखने वाले हैं कि औद्योगिकरण क्या होता है, औद्योगिकरण के कितने भागों में बांटा गया है और औद्योगिकरण का मूल आधार क्या है, ये सारी चीज़ हम इसमें हम देखने वाले हैं। उसके बाद निजीकरण सब देखेंगे। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करिएगा और दोस्तों में शेयर कर दीजिएगा ताकि हम आपको अच्छा से टेंथ का कवर अप करते रहें, ताकि बोर्ड एग्जाम आपको बहुत ही अब नज़दीक आने वाला है। चलिए मेरा क्वेश्चन है फर्स्ट कि औद्योगिकरण से आप क्या समझते हैं, मतलब औद्योगिकरण क्या होता है, उससे उसके बारे में लिखे या टिप्पणी लिखे, ऐसे करके क्वेश्चन दिया जा सकता है कि ये तीन चार तरीके से मतलब लिखा जा सकता है। औद्योगिकरण के बारे में आप लिखे क्या होता है। तो चलिए देखते हैं क्या होता है। औद्योगिकरण उस औद्योगिक क्रांति को कहते हैं। उद्योग, औद्योगिक मतलब क्या होता है, जो उद्योग लगाते हैं जिसमें कारोबार होता है उसी को हम क्या बोलते हैं, औद्योगिक या औद्योगिकरण बोलते हैं। तो उस क्रांति को कहते हैं जिसमें वस्तु, इसमें क्या होता है कि वस्तुओं का उत्पादन मतलब मानव के द्वारा न होकर मशीनों के द्वारा होता है। औद्योगिकरण में क्या होता है कि मतलब वस्तु का उत्पादन मानव के द्वारा न होकर मशीनों के द्वारा होता है। और मशीनों के द्वारा होगा तो मतलब जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा मात्रा में वस्तु का उत्पादन होगा और मैन पावर का भी मतलब ज़रूरत बहुत कम पड़ेगा। चलिए देखते हैं। औद्योगिकरण के उत्पादन बड़े पैमाने पर होता है। औद्योगिकरण से ये भी फायदा हुआ है कि कोई भी वस्तु कोई भी चीज़ का उत्पादन मतलब बड़े पैमाने बड़े लेवल पर होता है, मतलब ज़्यादा मात्रा में होती है। बड़े पैमाने पर वस्तु का उत्पादन होने के कारण बिक्री के लिए बाजार की आवश्यकता पड़ती है। मतलब जैसे कि आप लोग सिंपल उदाहरण समझते हैं, यदि गाँव में कोई छोटा किसान है उसको बहुत कम खेत रहता है तो मतलब उसको उतना ही चावल या गेहूँ या कोई अन्य फसल होता है जो अपना भरण पोषण कर सके, मतलब अपना परिवार को चला सके और उसमें मतलब जितना खर्च आता है जितना खाया जाता है वो उतना मतलब वो उगा लेता है। यदि वही बड़ा किसान की बात करें जिसके पास ज़्यादा ज़्यादा मात्रा में मतलब खेत है और ज़्यादा मात्रा में वह खेती करते हैं या कम खेत होने के बावजूद भी वो ऑर्गेनिक खेती करते हैं, तो मतलब उसमें ज़्यादा पैमाने पर मतलब उसे फसल हो रहा है तो उसको क्या करेगा, सब तो सब नहीं खाएगा और रख भी नहीं सकता है, ज़्यादा रखेगा तो फिर ख़राब होगा क्योंकि नेक्स्ट ईयर तो फिर उसको होना है। तो क्या करेगा, उसको सेल करेगा, बेचेगा। बेचने के लिए उसको क्या होना चाहिए कि पहला तो उसके घर तक रोड होना चाहिए और कोई ऐसा बाज़ार होना फिक्स, मतलब बाज़ार कोई ऐसा उसको चयन करना होगा जहाँ पर वो अपने सामान को ले जाएगा मतलब अपना फ़सल को ले जाएगा और उस बाज़ार तक ले जाने के लिए उसको क्या होना चाहिए? मतलब सड़क होनी चाहिए। तो उसी उसी तरह क्या होता है, उद्योग में भी होता है। यदि कहीं फैक्ट्री वैक्ट्री लगाया गया तो उसमें यदि बड़े पैमाने पर उसको वस्तु को उत्पादन होता है तो वस्तु को उत्पादन बड़े पैमाने पर तभी करेगा जब देखेगा उसका बिक्री है। मतलब किसी मार्केट में इसका ज़्यादा मांग है और वहाँ पे ज़्यादा उसकी डिमांड है, तभी उसको उत्पादन करेगा, नहीं तो उत्पादन करे क्या करेगा, लॉस में ही चला जाएगा। तो वही कह रहा है कि बड़े पैमाने पर वस्तु का उत्पादन होने के कारण बिक्री के लिए बाज़ार भी आवश्यकता पड़ती है। मतलब बड़े पैमाने पर यदि उत्पादन करेगा तो उसको बेचने के लिए क्या होना चाहिए, मतलब बाज़ार भी, मार्केट भी होनी चाहिए। और बाज़ार तक वस्तु को पहुँचाने के लिए सड़क तथा रेल की व्यवस्था आवश्यक होती है। मतलब मार्केट तक पहुँचने के लिए क्या होना चाहिए, या तो सड़क होना चाहिए, रोडवेज से जाएँगे, या ट्रेन के लिए पटरी होनी चाहिए, या यदि बंदरगाह है तो मतलब समुद्र के रास्ते से भी ले जा सकते हैं। लेकिन कोई ना कोई मार्ग होना चाहिए ताकि हम बाज़ार तक पहुँचा सकें, मार्केट तक, तभी ना उसका मतलब बिक्री हो पाएगा। क्योंकि उद्योग में तो बड़े पैमाने पर बहुत लेवल पे मतलब वस्तु का उत्पादन होता है। तो और इसी से औद्योगिकरण ने मानव में बेरोजगारी की समस्या भी उत्पन्न उत्पन्न होती है। मतलब औद्योगिकरण से ना मानव में मतलब मजदूर वर्ग में क्या होता है कि बेरोजगारी की समस्या भी उत्पन्न होने लगती है। जैसे कोई कोई काम का है, कोई काम करवाना है तो वहाँ पे मजदूर करेगा तो यदि कोई कंस्ट्रक्शन वर्क का बड़ा वर्क है, मतलब बड़ा प्रोजेक्ट है, या पुल बन रहा है, या स्टेडियम बन रहा है, या कोई ऐसा चीज़ बन रहा है जो बड़ा प्रोजेक्ट है, तो उसमें यदि मजदूर से करवाया जाए तो उसमें बहुत ज़्यादा मजदूर लगेगा। उसमें यदि मैन पावर देखा जाए तो बहुत ज़्यादा मजदूरी की आवश्यकता होगी। लेकिन वहीं पे यदि मशीनरी वर्क किया जाए तो उसमें दो से तीन मतलब मैन पावर की आवश्यकता हो, दो से तीन आदमी रहेगा तो जो मशीन को ऑपरेट करेगा बस उतने से काम हो जाएगा। उसी तरह उद्योग में भी होता है कि यदि मशीनरी वर्क होता है तो वस्तु का उत्पादन भी बड़े लेवल पे होता है, मतलब बहुत ज़्यादा हो जाता है, और मतलब उसमें मानव की आवश्यकता भी कम पड़ती है। मशीन जहाँ मशीनरी वर्क होगा वहाँ पे मैन पावर कम लगेगा ही लगेगा, क्योंकि मशीन अकेले बहुत सारा काम कर लेते हैं। तो औद्योगिकरण से मतलब यही है, और औद्योगिकरण के बारे में यही सब था। और औद्योगिकरण से ये पूछा जाए कि उससे क्या समस्या उत्पन्न होती है, तो औद्योगिकरण से क्या समस्या होती है, बेरोजगारी की समस्या उत्पन्न होती है। और औद्योगिकरण में कैसा समस्या उत्पन्न हो सकती है, मतलब उत्पादन करने में क्या क्या समस्या उत्पन्न हो, हो सकती है। एक तो मार्केट का होना जरूरी है तो बाज़ारों का, और वहाँ तक ले जाने के लिए क्या सड़क और रेलगाड़ी की भी ज़रूरी होती है। तो चलिए हम एक और क्वेश्चन देख लेते हैं जो इसी से रिलेटेड और बहुत ही छोटा क्वेश्चन है।
इसी से रिलेटेड है, इसलिए हम क्वेश्चन को यहीं पे देख लेते हैं। क्या है सेकेंड क्वेश्चन है मेरा कि बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति कैसी हुई? मतलब बुर्जुआ वर्ग की कैसी उत्पत्ति हुई है, हम पहले ये तो जानेंगे कि बुर्जुआ वर्ग होती क्या है, उसके बाद में जानेंगे उसकी उत्पत्ति कैसी होती है। मतलब बुर्जुआ वर्ग ना, बुर्जुआ शब्द जो है वह फ्रांसीसी शब्द है, फ्रांसीसी से शब्द लिया गया है, जिसका अर्थ होता है कि मध्यम जो वर्ग होता है ना, मध्यम वर्ग से, से ऊपर जो होता है, थोड़ा अधिक धनी धनीवान श्रेणी के जो लोग होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, बुर्जुआ वर्ग। मध्यम वर्ग, पूंजीपति वर्ग नहीं, मध्यम वर्ग से जो अधिक धनवान होते हैं उसी को हम क्या बोलते हैं, बुर्जुआ वर्ग। आप लोग समझ ही गए होंगे। तो चलिए अब ये देखते हैं कि पूंजीपति मतलब बुर्जुआ वर्ग की उत्पत्ति कैसे हुई। औद्योगिकरण के सफल होने के फलस्वरूप समाज कितने भागों में बढ़ गया, तीन भागों में बढ़ गया। जब औद्योगिकरण सफल हो गया, औद्योगिकरण नीचे हम बता दिए क्या होता है, तो औद्योगिकरण के सफल होने के फलस्वरूप क्या हुआ, एक समाज तीन वर्गों में बट गया। पहला क्या, पूंजीपति वर्ग, जो जिसके पास बहुत ज़्यादा धन दौलत होते थे। दूसरा क्या होता है, बुर्जुआ वर्ग। बुर्जुआ वर्ग मतलब वही जो मध्यम वर्ग, मध्यम वर्ग भी आते हैं और उससे अधिक जो मतलब पूंजीपति वर्ग होते हैं ना, उसी को हम क्या बोलते हैं, बुर्जुआ वर्ग बोलते हैं। और थर्ड में क्या आता है, मजदूर वर्ग। तो मध्यम वर्ग ही बुर्जुआ वर्ग का कहलाता है, अर्थात मध्यम वर्ग के ही क्या होता है, बुर्जुआ वर्ग कहलाता है। और मेनली क्या होता है कि जो जिस शब्द से लिया गया है फ्रांसीसी वर्ग में, उसमें उसका अर्थ क्या होता है, मध्यम वर्ग से अधिक धनवान व्यक्ति। तो इन्हीं लोग मतलब मध्यम वर्ग के लोगों के में क्या होता था, पूंजी का, मध्यम वर्ग के हाथों में व्यापार की पूंजी होती थी, मतलब व्यापार को वही लोग चलाते थे। जो आधा, जो ज़्यादा धनी होंगे, पूंजीपति वर्ग होंगे, तो वो ज़्यादा मतलब क्या होगा, व्यापार को चलाएगा नहीं, मतलब वो ऑनर कहलाएगा लेकिन चलाएगा नहीं। उसी तरह जैसे क्या है कि मुकेश अंबानी है, तो वो बहुत बड़ा बिजनेसमैन है, तो उसको क्या होता है, उसका मतलब सारा बिजनेस क्या है, कोई देख रेख करने वाला होता है। जैसे गूगल ही हो गया, तो गूगल का ऑनर कोई और था, मतलब क्या कि गूगल का स्थापना या ऑनर कहा जाए तो कोई और है, लेकिन उसका सीईओ जो सब कुछ देखभाल करता है, मतलब सब कुछ देखता है, सो कौन है, मतलब भारत के ही क्या है, सुंदर पिचाई जी है। तो उसी तरह मतलब उसका मतलब व्यापार का देख रेख कौन करता था, पूंजीपति वर्ग, मतलब मध्यम वर्ग ही करते थे, जिसे हम क्या बोलते हैं, बुर्जुआ वर्ग बोलते हैं। तो चलिए आज का वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हम लोग निजीकरण, निजीकरण या उपनिवेशवाद दोनों में से कोई एक क्वेश्चन देखेंगे। तो आज के लिए इतना ही। Thank you for watching. और।